नमस्कार बच्चों। बच्चों उम्मीद है आप अपने स्थान पर स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। बच्चों आज हम kaksha छः का अध्याय नौ करने जा रहे हैं और इस अध्याय का नाम है व्यापारी, राजा और तीर्थयात्री। आप सोच रहे होंगे ये व्यापारी, राजा और तीर्थयात्री इकट्ठे कैसे हैं? वास्तव में क्या है कि हम जो अध्याय पढ़ने जा रहे हैं वो लगभग आज से कह सकते हैं 1500 और 2000 साल पहले के बीच का है। और उस काल में जो व्यापारी थे या जो व्यापार था किस तरह से होता था, किस देश के साथ होता था और भारत में कहाँ से होता था। और इसी प्रकार हम जो राजा की बात करने जा रहे हैं, हम उन राजाओं की बात करने करने जा रहे हैं जो खास करके समुद्र के तट के आसपास थे या उससे थोड़ा सा ऊपर थे। और उसी के साथ हम जो तीर्थयात्रियों की बात करने जा रहे हैं वो चाहे अपने देश के यात्री हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं, या दूसरे देशों से जो भारत में आए यात्री, खास करके जो चीन से यात्री आए जैसे फाह्यान या हयूनसांग, हम उनकी बात करेंगे कि वो क्यों भारत में आए और किस लिए और वो क्या यहाँ से लेकर के गए। और साथ ही हम जो यहाँ पर एक जो रेशम मार्ग है, क्योंकि जो व्यापार हो रहा था वो रेशम मार्ग से ज़्यादा हो रहा था, हम उसकी भी बात करेंगे। फिर हम ये भी बात करेंगे कि ये हिंदू जो शब्द है वो कहाँ से निकला है, और उसके साथ साथ जो यहाँ पर बौद्ध धर्म का विस्तार हुआ, पता है आपको कि बौद्ध धर्म महात्मा बुद्ध के द्वारा स्थापित किया गया था, लेकिन इसका जो विस्तार था केवल भारत में नहीं दूसरे देशों में भी हुआ। और उसके साथ साथ हम थोड़ा ये भी जानने का प्रयास करेंगे कि भक्ति क्या होती है और भक्ति का अर्थ क्या होता है और वास्तव में भक्ति कैसे की जाती है। और अंत में हम ये भी देखेंगे कि जो ईसा मसीह थे, जिनके द्वारा आपको पता ही है ईसाई धर्म प्रतिपादित किया गया था, उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो बच्चों आइए हम सबसे पहले व्यापार और व्यापारियों के बारे में जानते हैं। व्यापार तो पता ही है आपको, जब एक वस्तु को दूसरी जगह ले जा कर के बेचा जाता है या उसी जगह बेचा जाता है तो वो क्या कहलाता है? व्यापार कहलाता है। और इसी को हमने अब पढ़ना है।
अब जब हम उपमहाद्वीप की बात करते हैं, उपमहाद्वीप पता ही है हम उपमहाद्वीप में कौन-कौन से देश हम शामिल करते हैं। पाकिस्तान को, भारत को, नेपाल को, श्रीलंका को, बांग्लादेश को, मालदीव को, भूटान को, ये जो देश हैं हम इनको उपमहाद्वीप के नाम से जानते हैं। और ये चूंकि दक्षिण एशिया का हिस्सा है और अलग से अपनी एक पहचान लेके लिए हुए है और एक छोटे से महाद्वीप जैसा लगता है और इसीलिए हम इसको उपमहाद्वीप कहते हैं। अब क्या है कि इस उपमहाद्वीप में हमें कई तरह की वस्तुएं देखने को मिली जो भारत में भी बनी थी और दूसरे देशों से भी भारत में आई थी। अब आपके दिमाग में कुछ प्रश्न आ रहा होगा कि दूसरे देशों से वो वस्तुएं कैसे आई। अभी तो हमने बात की थी कि व्यापार के जरिए, और ये, ये जो व्यापार था, वे लोग जो व्यापार को करते थे व्यापारी कहलाते थे। और ये जो चीज़ें भारत में पाई गई हैं या भारत की चीज़ें दूसरे देशों में पाई गई हैं, वो इसी व्यापार और इन्हीं व्यापारियों के जरिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंची हैं। आइए हम जो दक्षिण भारत है, दक्षिण भारत आप समझ रहे हैं कि भारत का वह हिस्सा जो दक्षिण में है, जिसमें तमिलनाडु है, कर्नाटक है, देखा जाए आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है और इसके साथ साथ केरल है। ये जो राज्य हैं ये दक्षिण भारत के राज्य हैं, लेकिन उस समय ये नाम उनके नहीं थे जो कि आज हैं, इसीलिए हम इसको दक्षिण भारत का हिस्सा कह रहे हैं। अब यहाँ पे क्या होता था, यहाँ पर दक्षिण भारत में उन दिनों में मसाले, खास करके काली मिर्च और भी अन्य चीज़ें थी जो भारत से रोम साम्राज्य में पहुँचती थी। रोम साम्राज्य आपको पता है कि दक्षिण भारत में जब हम इधर अरब सागर की बात करते हैं, फिर वो अफ्रीका में पहुंचती थी, अफ्रीका से फिर भूमध्य सागर से होते हुए वो यूरोप में पहुंचती थी और वहीं पर ही जो हिस्सा है रोमन साम्राज्य कहलाता है। अब रोमन साम्राज्य में क्या था कि ये जो काली मिर्च थी उसकी मांग इतनी ज़्यादा थी कि उस काली मिर्च को काले सोने के नाम से जाना जाता था। अब ये चीज़ें पहुंचती कैसे थी? अभी हमने कहा था कि अरब सागर से जो समुद्री मार्ग था वहाँ से होकर के, और कुछ जो चीज़ें थी वो सड़क मार्ग से भी रोम में पहुंचती थी। और हमें इसीलिए रोम के जो सिक्के हैं भारत में कई जगह पर देखने को मिले हैं, जो ये बताते हैं कि उन दिनों में रोम साम्राज्य के साथ भारत का बहुत अच्छा व्यापार चल रहा था। आइए व्यापार से जुड़ी एक कविता पढ़ें।
यह व्यापार के प्रमाण हमें संगम कविताओं में भी मिलते हैं। संगम साहित्य हम पिछले अध्यायों में पढ़ चुके हैं कि जो मदुरई में संगम होता था, जहाँ पर विभिन्न प्रकार के कवि बैठ कर के इकट्ठे होते थे और रचना या रचनाएँ लिखा करते थे, वहीं की एक कविता हमें देखने को मिलती है जो व्यापार से जुड़ी हुई है। समुद्री जहाज़ों पर लाए गए तेज तर्रार घोड़े, गाड़ियों पर काली मिर्च की गठरियाँ, हिमालय से मिले रतन और सोना, दक्षिण की पहाड़ियों से चंदन की लकड़ियाँ, दक्षिणी सागर के मोती और पूर्वी सागर के मूँगे, गंगा और कावेरी की फ़सलें, श्रीलंका से आए खाद्यान्न, म्यांमार के बने मिट्टी के बर्तन और दुर्लभ कीमती आयात। तो बच्चों, इस कविता में हम देखते हैं कि कितनी चीज़ें हैं और वो अलग-अलग जगह से आई हैं। आइए अब हम दक्षिण भारत में समुद्री तट के साथ लगे हुए राजाओं के बारे में जानें। ये जो दक्षिण भारत का हिस्सा है, इसमें पठार भी हैं, इसमें पर्वत भी हैं, इसमें मैदानी भाग भी है। और यहाँ पर जो मैदानी भाग है, जो कावेरी नदी का आसपास का हिस्सा है, वो बहुत ही उपजाऊ था। और इसीलिए क्या था कि यहाँ पर अपनी शक्ति बढ़ाने के लिए यहाँ पर विभिन्न राजाओं के बीच में संघर्ष भी हमें देखने को मिलते हैं। यहाँ पर दक्षिण भारत में इस समय तीन प्रमुख राजा थे, जिन्हें मुख्य रूप से मुवेंदार के नाम से जाना जाता है। और ये तीन जो राजा थे वो थे चेर, पांड्य और चोल। जो अगर हम बात करें, चेर राज्य आधुनिक जो केरल है वहाँ पर स्थापित था, और जो पांड्य राजा है जो आधुनिक तमिलनाडु का मदुरई वाला हिस्सा है वहाँ पर वहाँ पर इसका राज्य था, और इसीलिए पांड्या की जो राजधानी थी वो मदुरई भी थी, और चोल थोड़ा सा ऊपर थे, और इनके बीच में आपस में संघर्ष भी चलते रहते थे। लेकिन ये तीनों ही बहुत ही शक्तिशाली थे, क्योंकि इनके पास काफ़ी संपदा इकट्ठी हो गई थी। जो हमने अभी मुवेंदार की चर्चा की है, ये तीन शासक परिवारों के मुखियाओं के लिए किया गया है। अभी हमने चोल, चेर तथा पांड्य राज्यों की बात की है।
इन तीनों मुखियाओं के अपने दो दो सत्ता केंद्र थे। इनमें से एक तटीय हिस्से में और दूसरा अंदरूनी हिस्से में था। इस तरह छह केंद्रों में से दो बहुत महत्वपूर्ण थे। एक चोलों का पत्तन पुहार या कावेरीपट्टनम, दूसरा पांड्यों की राजधानी मदुरई। पत्तन बच्चों जो बंदरगाह होती है जहाँ पर जहाज आते हैं, सामान को उतारते हैं और लाते हैं, उसको पत्तन कहा जाता है। इन तीनों राज्यों के लगभग 200 साल के बाद यहाँ दक्षिण भारत में एक नया राज्य अस्तित्व में आया जिसका नाम था सातवाहन राज्य। और कहा जाता है इस सातवाहन वंश में गौतमी पुत्र शातकर्णी बहुत ही शक्तिशाली हुआ। उसकी जो माता थी गौतमी बलश्री, उसका एक अभिलेख मिला है और उस अभिलेख में उसे दक्षिणापथ का स्वामी कहा गया है। दक्षिणापथ का अर्थ होता दक्षिण की ओर जाने वाला रास्ता। और वहाँ पर जो कई चीज़ें मिली हैं वो वाकई में बताती हैं कि जो सातवाहन थे वो दक्षिणापथ के स्वामी थे। और जो गौतमी पुत्र शातकर्णी था उसने पूर्वी हिस्से में भी, पश्चिमी तट पर भी और दक्षिणी तट पर भी अपनी सेनाएं भेजी थी और वहाँ पर अपनी विजय प्राप्त करने का प्रयास किया था। आइए अब हम रेशम और रेशम मार्ग की कहानी पढ़ें। अब बच्चों, रेशम आपको पता ही है, ये एक कपड़ा होता है, लेकिन ये जो कपड़ा होता है बहुत ही कीमती, बहुत ही चमकीला, बहुत ही मुलायम प्रकार का एक कपड़ा होता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये जो रेशम है, रेशम का कपड़ा है, कैसे निकाला जाता है या कैसे प्राप्त होता है। बच्चों, ये एक कीड़ा होता है, रेशम का कीड़ा, और वहाँ से ही कच्चा रेशम निकाला जाता है रेशम के कीड़े से। और फिर रेशम की क्या होता है, सूत तैयार होता है, फिर उसकी बुनाई होती है और तब ये एक प्रकार से जो रेशम है तैयार होता है। कहा जाता है कि जो रेशम का जो आविष्कार था वो सबसे पहले चीन में आज से लगभग 7000 साल पहले हुआ था, लेकिन चीन ने शुरू में इसको छुपाए रखा, लेकिन उसने व्यापार करना था। अब धीरे-धीरे क्या हुआ, चीन से ये जो रेशम था वो धीरे-धीरे दूसरे देशों में जाने लगा और जो व्यापारी थे उनके माध्यम से कई लोगों को पता चल गया कि ये, ये कि जो रेशम है वो क्या है और वो कहाँ पैदा होता है। इस तकनीक को उन्होंने हजारों साल तक बाकी दुनिया से छुपाए रखा, पर चीन से पैदल, घोड़ों या ऊँटों पर कुछ लोग दूर-दूर की जगहों पर जाते थे और अपने साथ रेशमी कपड़े भी ले जाते थे। जिस रास्ते से ये लोग यात्रा करते थे वह रेशम मार्ग या सिल्क रूट के नाम से प्रसिद्ध हो गया। कभी-कभी चीन के शासक ईरान और पश्चिमी एशिया के शासकों को उपहार के तौर पर रेशमी कपड़े भेजते थे। यहाँ से रेशम के बारे में जानकारी और भी पश्चिम की ओर फैल गई। करीब 2000 साल पहले रोम के शासकों और धनी लोगों के बीच रेशमी कपड़े पहनना एक फैशन बन गया। इसकी कीमत बहुत ही ज़्यादा होती थी, क्योंकि चीन से इसे लाने में दुर्गम पहाड़ी और रेगिस्तानी रास्तों से होकर जाना पड़ता था। यही नहीं, रास्ते के आसपास रहने वाले लोग व्यापारियों से यात्रा शुल्क भी मांगते थे। बच्चों, ये जो मानचित्र दिखाया गया है, ये जो आप मानचित्र देख रहे हैं, इसमें जो रेशम मार्ग या जो सिल्क रूट है और उसकी जो विभिन्न शाखाएं हैं उनको दिखाया गया है। अब क्या होता था, ज़्यादा से ज़्यादा या बड़े से बड़े शासक क्या करते थे, इन रेशम मार्गों पर अपना नियंत्रण स्थापित करना चाहते थे। आप सोचते होंगे क्यों? क्योंकि उन्हें पता था कि जो व्यापारी यहाँ से जाएंगे तो अगर उनका नियंत्रण इस रेशम मार्ग पर होगा तो उन्हें उन व्यापारियों से शुल्क भी मिलेगा, उपहार भी मिलेंगे और भी कई प्रकार की चीज़ें मिलेंगी। और बदले में ये शासक क्या करते थे, क्योंकि जब रेशम मार्ग से रेशम लेकर जाया जाता था तो कुछ लुटेरे उस रेशम को लूट लेते थे, लेकिन ये जो शासक थे उपहारों और शुल्कों के बदले में इन व्यापारियों की उन लुटेरों से सुरक्षा किया करते थे। सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध कुषाण थे। करीब 2000 साल पहले मध्य एशिया तथा पश्चिम उत्तर भारत पर इनका शासन था। पेशावर और मथुरा इनके दो प्रमुख शक्तिशाली केंद्र थे। तक्षशिला भी इनके ही राज्य का हिस्सा था। इनके शासनकाल में ही सिल्क रूट की एक शाखा मध्य एशिया से होकर सिंधु नदी के मुहाने के पत्तनों तक जाती थी। फिर यहाँ से जहाज़ों द्वारा रेशम पश्चिम की ओर रोमन साम्राज्य तक पहुँचता था। इस उपमहाद्वीप में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले शासकों में कुषाण थे। सिल्क रूट पर यात्रा करने वाले व्यापारी इनका उपयोग किया करते थे। बच्चों, अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो सिल्क रूट था या रेशम मार्ग था, इस पर गाड़ियाँ या बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी नहीं चलती थी।
क्यों? यहाँ पर जो रास्ता था बड़ा ऊबड़ खाबड़ होता था, पहाड़ी होता था और इसलिए वहाँ जाने के लिए केवल घोड़े, ऊंट, गधे या खच्चर ही प्रयोग किए जा सकते थे। आइए बच्चों, अब हम बौद्ध धर्म के प्रसार और विस्तार के बारे में पढ़ें। हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि लगभग आज से 2300 साल पहले जो महात्मा बुद्ध पैदा हुए और उनके द्वारा जो बौद्ध धर्म था किस प्रकार उसने अपनी ख्याति पाई। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जो बौद्ध धर्म था और आगे बढ़ा, उसको कई राजाओं ने, कई व्यापारियों ने संरक्षण प्रदान किया, जिसकी वजह से बौद्ध धर्म का विस्तार केवल भारत में नहीं बल्कि दूसरे देशों में भी हुआ। ये जो हम कुषाण वंश की बात कर रहे हैं, यहीं का एक प्रमुख राजा था कनिष्क। उसने भी बौद्ध धर्म को बहुत आश्रय दिया। उसके काल में एक बौद्ध संगीति बुलाई गई, जहां पर बहुत से विद्वान इकट्ठे हुए और उन्होंने अपने विचार विमर्श किए। और ये भी कहा जाता है कि इसी के काल में ये जो कनिष्क था, उसके काल में उसके दरबार में एक कवि था अश्वघोष, और उसने बुद्ध चरित एक रचना लिखी महात्मा बुद्ध से संबंधित, और इसीलिए साथ-साथ इस काल में और भी बौद्ध धर्म से संबंधित चीज़ें हुई। और ये जो बुद्ध चरित थी, यहाँ पर आपको पता है जो पहले वाला बौद्ध साहित्य था वो प्राकृत या पाली में लिखा गया था, लेकिन अब ये जो बुद्ध चरित रचना की हम बात कर रहे हैं, जो अश्वघोष ने लिखी, जो कनिष्क के दरबारी कवि थे, उसकी रचना संस्कृत में हुई है। और इसी समय बौद्ध धर्म की एक नई शाखा का विस्तार हुआ और ये शाखा थी महायान। अब इस महायान शाखा में क्या होता था, दो प्रमुख बातें थी। पहली बात क्या थी कि अभी तक क्या था कि जब महात्मा बुद्ध को या उनसे संबंधित चीज़ों को दिखाया जाता था तो वो प्रतीकों के माध्यम से दिखाया जाता था। उदाहरण के लिए अगर हम ये कहें कि अगर महात्मा बुद्ध के निर्वाण को दिखाना है, निर्वाण बच्चों आप समझते हैं जब उनकी मृत्यु होती है, निर्वाण को दिखाया जाता है तो वो एक पीपल के पेड़ के माध्यम से दिखाया जाता था। लेकिन अब क्या हुआ, अब क्या हुआ कि जो महात्मा बुद्ध की जो मूर्तियां थी उनको बनाया जाने लगा और अब महात्मा बुद्ध की मूर्तियों की पूजा की जाने लगी।
और जो दूसरा परिवर्तन था वो था बोधिसत्व में आस्था को लेकर। अब ये बोधिसत्व क्या है? क्या होता था कि जो महात्मा बुद्ध से या बौद्ध धर्म से जुड़े लोग थे वो एकांतवास में जाकर के साधना करते थे, उनको बोधिसत्व कहा जाता था। लेकिन अब क्या हुआ, इसमें क्या परिवर्तन आया कि ये जो बोधिसत्व थे अब एकांतवास में रहकर साधना नहीं करते थे, बल्कि वो एक बार एक प्रकार से संसारिक परिवेश में रह करके लोगों को उपदेश दिया करते थे और धीरे-धीरे ये जो बोधिसत्व की पूजा थी बहुत प्रचलित हो गई और पूरे मध्य एशिया, चीन और बाद में कोरिया तथा जापान तक भी फैल गई। बौद्ध धर्म का प्रसार पश्चिमी और दक्षिण भारत में हुआ, जहां बौद्ध भिक्षुओं के रहने के लिए पहाड़ों में दर्जनों गुफाएं खोदी गई। इनमें से कुछ गुफाएं राजा और रानियों के आदेश पर बनाई गई तो कुछ व्यापारियों तथा कृषकों द्वारा। इनमें से ज़्यादातर गुफाएं पश्चिमी घाट के दर्रों के पास बनाई गई थी। दक्कन के शहरों और तटों के समृद्ध बंदरगाहों और इन्हें जोड़ने वाली सड़कें भी इन्हीं दर्रों से होकर गुजरती थी। ऐसा लगता है कि यात्रा करने वाले व्यापारी इन गुफाओं वाले मठों में विश्राम के लिए रुकते थे। बौद्ध धर्म दक्षिण पूर्व की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड तथा इंडोनेशिया सहित दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य भागों में भी फैला। थेरवाद नामक बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप इन क्षेत्रों में कहीं अधिक प्रचलित था। आइए अब हम तीर्थयात्रियों के बारे में पढ़ें। अब ये तीर्थयात्री बीच में कैसे आ गए? वास्तव में क्या होता था, जब ये व्यापारी सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जाते थे तो साथ-साथ इनके तीर्थयात्री भी चलते थे, ताकि उनके साथ जाने में उनको थोड़ी सुरक्षा भी मिल जाए और साथ में उन्हें रास्तों का भी पता चल जाए। अब ये तीर्थयात्री होते कौन हैं? चाहे वो स्त्री है चाहे वो पुरुष है, वो क्या करते हैं, अपनी प्रार्थना को अदा करने के लिए किसी तीर्थ स्थान की यात्रा करते हैं, इसीलिए इनको तीर्थयात्रियों के नाम से जाना जाता है। और ये जो तीर्थयात्री थे केवल भारत से भारत में नहीं जाते थे, बल्कि दूसरे देशों से भी भारत में आते हैं। हमें ऐसे बहुत से उदाहरण मिल, मिलते हैं कि अलग-अलग राजवंशों के दौरान भारत में बहुत से चीनी यात्री आए। अगर बात करें गुप्त काल के समय में, आज से लगभग 1600 साल पहले फाह्यान नामक एक चीनी यात्री भारत में आया और बाद में हर्षवर्धन, जो भारत का एक बहुत बड़ा सम्राट था, उसके काल में भी एक चीनी यात्री भारत में आया जिसका नाम था हयून सांग। और उसके बाद एक और यात्री भारत में आया उससे लगभग 50 साल बाद, जिसका नाम था इत सिंह। अब बच्चों, आपके दिमाग में एक प्रश्न आ रहा होगा कि ये जो फाह्यान, ये जो हयून सांग और ये जो इत सिंह थे, ये चीन से इतनी दूर भारत में क्यों आए? वो बच्चों, हम पहले ही थोड़ा सा बता चुके हैं आपको कि बौद्ध धर्म जो था भारत से बाहर के देशों में भी फैल गया था, चीन में भी फैल गया था। अब चीन में जब इन लोगों ने बौद्ध धर्म से संबंधित चीज़ों को सुना तो वो बहुत प्रभावित हुए और बौद्ध धर्म के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त करने के लिए वो भारत में आए। वो कोई भारत के उत्तर पश्चिमी हिस्से से होके आता था और कभी भारत के दक्षिण पूर्व से होकर के इस तरफ निकल जाता था बंगाल की खाड़ी में से। आइए उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ें कि वो किस तरफ से आए और किस तरफ से गए। और ये जो चीनी यात्री थे अपनी पूरी यात्रा का वृत्तांत लिखा करते थे, साथ साथ में वो बौद्ध धर्म से संबंधित ज्ञान को तो प्राप्त करते ही थे, लेकिन यहाँ पर उन्होंने जो कुछ भी देखा, चाहे वो मठ देखे, विहार देखे, तो वो उसको अपने वृत्तांत में लिखा करते थे। और जब वो रास्ते में आते जाते थे तो उन्हें कितनी मुश्किलों का, कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ता था, उसका भी जिक्र वो अपने वृत्तांत में लिखा करते थे। आइए फाह्यान के बारे में पढ़ें कि वो कैसे चीन वापस लौटा। फाह्यान ने अपने घर चीन वापस लौटने के लिए अपनी यात्रा बंगाल से शुरू की। वह व्यापारियों के एक जहाज पर चढ़ा। मुश्किल से वो दो दिन ही चल पाए थे कि एक समुद्री तूफान में फंस गए। व्यापारी अपने जहाज को डूबने से बचाने के लिए उसमें से अपने माल को फेंककर जहाज को हल्का करने की कोशिश करने लगे। फाह्यान ने भी अपने सामान को तो फेंक दिया, पर अपनी उन पांडुलिपियों और बुद्ध की मूर्तियों को नहीं फेंका जिन्हें उसने अपनी भारत यात्रा के दौरान संकलित किया था। अंततः तेरह दिनों के बाद आंधी रुकी और उसने समुद्र का वर्णन इस प्रकार किया है। समुद्र असीम है, सूर्य, चांद या तारों की गति को देखे बिना यह पता लगा पाना असंभव है कि पूर्व किधर है या पश्चिम किस दिशा में है। अगर बरसात और अंधेरा हो तो जहाज को हवा की रुख में ले जाने के अलावा और कोई चारा नहीं।
इसी प्रकार जो हयून सांग था वो उत्तर पश्चिमी और मध्य एशिया होकर चीन वापस लौटा। उसने सोने, चांदी और चंदन की लकड़ी की बनी बुद्ध की मूर्तियां तथा 600 से भी ज़्यादा पांडुलिपियां एकत्रित की। इन्हें वह 20 घोड़ों पर लाद कर ले गया, पर इसमें से 50 पांडुलिपियां उस समय खो गई जब सिंधु नदी पार करते हुए उसकी नाव पलट गई। अपने जीवन का बाकी हिस्सा उसने बची हुई पांडुलिपियों का संस्कृत से चीनी अनुवाद करने में लगा दिया। बच्चों, हम पांडुलिपियों की बात कर रहे हैं। पांडुलिपि क्या होता है बच्चों? जो चीज़ हाथ से लिखी गई, अर्थात हाथ से लिखी हुई किताब। हम क्या करते हैं कि कई बार क्या देते हैं, छपी हुई या मुद्रित किताब को देखते हैं, वो नहीं, जो हाथ से लिखी है, शाही से लिखी हुई जो किताब है उसको हम पांडुलिपि कहते हैं। आइए अब हम उस काल के एक प्रसिद्ध शिक्षण संस्थान नालंदा के बारे में जानें। हयून सांग तथा अन्य तीर्थयात्रियों ने उस समय के सबसे प्रसिद्ध बौद्ध विद्या केंद्र नालंदा, जो कि बिहार में है, वहां पर अध्ययन किया था। और हयून सांग ने नालंदा के बारे में इस प्रकार लिखा है, यहाँ के शिक्षक योग्यता तथा बुद्धि में सबसे आगे हैं। बुद्ध के उपदेशों का वह पूरी ईमानदारी से पालन करते हैं। मठ के नियम काफ़ी सख्त हैं, जिन्हें सबको मानना पड़ता है। पूरे दिन वाद विवाद चलते ही रहते हैं, जिससे युवा और वृद्ध दोनों ही एक दूसरे की मदद करते हैं। विभिन्न शहरों से विद्वान लोग अपनी शंकाएं दूर करने यहाँ आते हैं। नए आगु नए आगंतुकों से पहले द्वारपाल ही कठिन प्रश्न पूछते हैं। उन्हें अंदर जाने की अनुमति तभी मिलती है जब वे द्वारपाल को सही उत्तर दे पाते हैं। दस में से सात आठ सही उत्तर नहीं दे पाते हैं। बच्चों, इस काल में देवी देवताओं की पूजा का प्रचलन भी शुरू हो गया, यानी कि भक्ति की शुरुआत हो गई। अब क्या हुआ, ये जो हिंदू धर्म था उसकी ये एक प्रमुख पहचान बन गई। शिव, विष्णु और दुर्गा जो देवी देवता थे उनकी लोग पूजा करने लगे। भक्ति का क्या अर्थ है? भक्ति भज शब्द से बना है, जिसका अर्थ विभाजित करना या हिस्सेदारी होता है। इसका अर्थ यह है कि भक्ति भगवान और भगत के बीच परस्पर एक अंतरंग संबंध है। भक्ति भगवत या भगवान के प्रति झुकाव है। भगवत का एक अर्थ यह भी है जो अपने ऐश्वर्य तथा सुख को भक्तों के साथ बांटता है, यानी भगत या भागवत अपने देवी देवता के भग का हिस्सेदार होता है। तो हम हिंदू या हिंदुस्तान शब्द सुनते हैं, ये शब्द कहाँ से निकला, आइए इसके बारे में पढ़ें। हिंदू शब्द इंडिया शब्द की तरह ही सिंधु या इंडस से निकला है।
यह शब्द अरबों तथा ईरानियों द्वारा उन लोगों के लिए उपयोग किया जाता था जो सिंधु नदी के पूरब में रहते थे। क्या कारण था कि जो अरब थे उनको सा को अच्छी तरह से बोलना नहीं आता था, वो सा को हा बोलते थे, इसलिए सिंधु नदी के उस तरफ रहने वाले लोगों को वो हिंदू कहने लगे और यही शब्द उनके धार्मिक विश्वास तथा सांस्कृतिक परंपराओं के लिए भी प्रयुक्त होता था। आइए बच्चों, अब हम ईसा मसीह के बारे में पढ़ें। कहा जाता है कि आज से लगभग 2000 साल पहले ईसा मसीह का जन्म एक शहर बेथलेहम में हुआ। यह शहर उस समय रोमन साम्राज्य का हिस्सा था। ईसा मसीह ने स्वयं को इस संसार का उद्धारक बताया। उन्होंने दूसरों को प्यार देने और उसी तरह दूसरों पर विश्वास करने का उपदेश दिया, जिस तरह हर व्यक्ति दूसरों से प्यार और विश्वास की उम्मीद रखता है। और उनके द्वारा जो धर्म प्रतिपादित किया गया उसको ईसाई धर्म के नाम से जाना जाता है। तो बच्चों, इसी के साथ हमारा ये जो अध्याय था व्यापारी, राजा और तीर्थयात्री समाप्त हुआ। उम्मीद है कि आपको व्यापारी, राजाओं और तीर्थयात्रियों के बारे में अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। फिर भी आपने कितना पढ़ा, कितना जाना, कितना समझा, आइए थोड़े से प्रश्न उत्तर के माध्यम से उसको जानने का प्रयास करें। पहले हम बहुविकल्पी प्रश्न करेंगे। प्रश्न, रोमन साम्राज्य में काली मिर्च को किस नाम से पुकारा जाता था? विकल्प हैं तीखा सोना, काला सोना, महंगा सोना, सस्ता सोना। और सही विकल्प है काला सोना। प्रश्न, मुवेंदार शब्द किस राज्य के लिए प्रयोग किया गया है? विकल्प हैं चोल, चेर, पांड्य, ये सभी। मुवेंदार इन सभी के लिए प्रयोग किया गया है, तो ये सभी वाला विकल्प सही है। प्रश्न, रेशम बनाने की तकनीक का आविष्कार सबसे पहले किस देश में हुआ? विकल्प हैं भारत, श्रीलंका, चीन, रूस। बिल्कुल सही, इसका उत्तर है चीन। प्रश्न, बुद्ध चरित्र की रचना किसने की थी? विकल्प हैं अश्वघोष, कनिष्क, फाह्यान, हयुनसांग। बिल्कुल सही, अश्वघोष इसका सही उत्तर है। प्रश्न, नालंदा निम्न में से किस लिए प्रसिद्ध था? विकल्प हैं धार्मिक स्थान, शैक्षणिक संस्थान, एक विहार, एक मंदिर। बिल्कुल सही, नालंदा एक प्राचीन काल में शैक्षणिक संस्थान था। अब हम लघुत्तरात्मक प्रश्न करेंगे। प्रश्न एक, तीर्थयात्री कौन होते हैं? उत्तर, तीर्थयात्री वे स्त्री पुरुष होते हैं जो प्रार्थना के लिए पवित्र स्थानों की यात्रा किया करते हैं। प्रश्न दो, बौद्ध धर्म की महायान शाखा के बारे में दो बातें बताएं।
उत्तर, इसमें महात्मा बुद्ध को संकेतों की बजाय मूर्ति द्वारा दर्शाया जाता था। अब बोधिसत्व एकांतवास में साधना करने की बजाय लोगों को शिक्षा देने लगे और संसारिक परिवेश में ही रहने लगे। प्रश्न तीन, रेशमी कपड़ा कैसे तैयार किया जाता है? उत्तर, रेशमी कपड़ा तैयार करना एक जटिल प्रक्रिया है। रेशम के कीड़े से कच्चा रेशम निकालकर सूत कताई होती है और फिर उससे कपड़ा बुना जाता है। अब हम एक मिलान वाला प्रश्न करेंगे। दो सूचियां दी गई हैं, सूची एक और सूची दो। एक सूची में दिए गए हैं स्थल और सूची दो में दिए गए हैं उनकी प्रसिद्धि किस वजह से है। सूची एक में जो दिया गया है वो है पुहार, मदुरई, बेथलेहम, पेशावर। सूची दो में दिया गया है पांड्यों की राजधानी, चोलों का पत्तन, कुषाण शासकों के समय का एक प्रमुख केंद्र, ईसा मसीह का जन्म। आइए अब हम सूची एक को सूची दो से मिलाएं। पुहार को हम चोलों का पत्तन से मिलाएंगे क्योंकि ये चोलों की एक बंदरगाह थी। मदुरई को हम पांड्यों की राजधानी से मिलाएंगे क्योंकि मदुरई पांड्यों की राजधानी थी। बेथलेहम को हम ईसा मसीह का जन्म से मिलाएंगे क्योंकि इसी स्थान पर ईसा मसीह का जन्म हुआ था। पेशावर को हम कुषाण शासकों के समय का एक प्रमुख केंद्र से मिलाएंगे क्योंकि कुषाण शासकों के समय में पेशावर एक प्रसिद्ध केंद्र था। और इसी के साथ हमारा ये अध्याय समाप्त हुआ। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।